हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे और एक न्यू वीडियो में। सबसे पहले आपको PicsArt ओपन करके इस प्लस वन आइकॉन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपके फ़ोन की गैलरी ओपन हो जाएगा, आपको बैकग्राउंड चूज़ करना होगा। इस बैकग्राउंड का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इतना करने के बाद गाइस आपको फिर से एक फ़ोटो सिलेक्ट करना होगा अपने मॉडल का, जो पीछे आप रखना चाहते हो वो वाला। मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ इस वाले फ़ोटो को। इस फ़ोटो को ओपन होने के बाद इस सीरीज़ वाले ऑप्शन में जाना है आपको। उसके बाद फ्रेंड्स इस पर्सन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। आपका फ़ोटो ऑटोमेटिकली इरेज हो जाएगा। इरेज होने के बाद गाइस यहाँ पर थोड़ा सा अच्छा है वो मैं इरेज कर लेता हूँ कुछ इस तरह से सेटिंग करके। आपके फ़ोटो में भी अगर इस तरह से इरेज करने के बाद भी थोड़ा बहुत रह जाता है तो आप इस तरह से सेटिंग करके उसको इरेज कर सकते हो। इतना करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से फ़ोटो को कर लेते हैं डन। उसके बाद फ्रेंड्स आप लोगों को इस वाले मॉडल फ़ोटो को जो है बैकग्राउंड में अच्छे अच्छे एडजस्ट करना होगा, जिस तरह से मैं कर रहा हूँ। एडजस्ट करने के बाद इस वाले इरेज वाले ऑप्शन में जाना है। इसमें जाने के बाद गाइस आप लोगों को इरेज वाले ऑप्शन में जाकर कुछ इस तरह से सेटिंग करके अपने फ़ोटो को इरेज करना होगा। आप चाहे तो इस वाले सेटिंग की स्क्रीनशॉट खींचकर अपने फ़ोन में रख सकते हो। सो फ्रेंड्स मैं इरेज कर लेता हूँ अपने फ़ोटो को। अपने फ़ोटो को अच्छी तरह से इरेज करने के बाद यहाँ से फ़ोटो को डन कर लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपको इसकी ओपोसिटी जो है यहाँ से 45 के आसपास कर देनी है। मैं कुछ इतनी अच्छे लगेगा आपको इतना ही कर लेना है। उसके बाद फिर से आपको एड वाले फ़ोटो में जाना है और आपको जो इस मॉडल के आगे रहेगा फ़ोटो वो आपको गैलरी में इसे चूज़ कर लेना होगा। फ्रेंड्स अपने फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद फिर से आपको इरेज वाले ऑप्शन में जाना है और आपको वही पर्सन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। आपका ऑटोमेटिकली फ़ोटो जो है इरेज हो जाएगा। उसके बाद इरेज वाले ऑप्शन में जाकर कुछ इस तरह से सेटिंग करनी होगी। इरेज होने के बाद फ्रेंड्स हम फिर से फ़ोटो को इरेज करेंगे जहाँ पर नहीं हुआ है, कुछ इस तरह से। मैं जल्दी जल्दी कर लेता हूँ। फ्रेंड्स आप लोग फ़ोटो को जहाँ इरेज नहीं हुआ है आप आराम से अपने फ़ोटो को इस तरह से इरेज कर सकते हो। इरेज करने के बाद फ्रेंड्स आप लोगों को अपने फ़ोटो को बैकग्राउंड के हिसाब से अच्छे से एडजस्ट करना होगा।
इस तरह से एडजस्ट करने के बाद फ़ोटो को कर लेते हैं डन। आपको स्टिकर वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर सर्च करना होगा ब्लैक पीएनजी। फ्रेंड्स, आप लोगों को सर्च करने से पहले अपने मोबाइल का डाटा जो है ऑन कर देना होगा, तभी तो ये वाला ऑप्शन जो है आप लोगों को अवेलेबल देखने को मिलेगा। इस तरह से सर्च करने के बाद गाइस आप लोगों को कुछ ऐसे ऊपर स्क्रॉल करते जाना है जब तक आपको वो वाला पीएनजी नहीं मिल जाता। आपको इस वाले पीएनजी को सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद गाइस आप लोगों को इस तरह से सिलेक्ट होने के बाद आपका पीएनजी आ जाएगा। आपको इस तरह से अपने फ़ोटो को जो एडजस्ट करना होगा। ये जो पीएनजी है वो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर इसे पैरों के नीचे जो है लगा देंगे ताकि हमारा फ़ोटो जो है एकदम रियल लगे। इस तरह से आपको अपने पैरों के हिसाब से अपने शेडो को लगा लेना है। उसके बाद इसे स्क्रॉल करते ही ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में जाना है और आपको जो है ओवरले रखना है यहाँ पर। इतना करने के बाद फ्रेंड्स हम इस इरेज वाले ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से हम इस तरह से सेटिंग करके जो हमारे शूज़ पर एक्स्ट्रा आया है हम उसे इरेज कर देते हैं। इतना करने के बाद गाइस हम लोग फ़ोटो को डन कर लेते हैं और हम यहाँ से भी इस वाले फ़ोटो को डन कर लेते हैं और आपको यहाँ से अपने फ़ोटो को PicsArt में से सेव कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स हम इस वाले फ़ोटो को Lightroom एप्लीकेशन में ले जाएंगे। सबसे पहले आपको ऑटो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और आप नीचे वाले लाइट वाले ऑप्शन में आकर देखेंगे आपकी सेटिंग ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएंगी। उसके बाद नीचे कलर वाले ऑप्शन में जाना है और आपको ऊपर मिक्स वाले टूल पे जाना है और पहले वाले कलर को जो आपको लुमिनेंस थोड़ा बढ़ा लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको दूसरे वाले ऑरेंज वाले कलर को ले लेना है, उसके भी लुमिनेंस को आपको बढ़ा देना है। इससे अपने फेस पर जो है ग्लो आने लगेगा। इसके सेचुरेशन को भी फ्रेंड्स आपको बढ़ा लेना होगा, कुछ मैं इतना रख लेता हूँ। उसके बाद आपको येलो वाले कलर को चूज़ कर लेना होगा और उसके सेचुरेशन को पूरा माइनस कर देना है और ग्रीन वाले सेचुरेशन को भी पूरा माइनस कर देना है। उसके बाद ब्लू वाले सेचुरेशन को जो है आपको इतना बढ़ा लेना होगा और दूसरे ब्लू वाले सेचुरेशन को भी आपको बढ़ा लेना होगा कुछ इतना। मैं अपने फ़ोटो के कलर के हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ फ्रेंड्स। इतना करने के बाद गाइस हम लोग फ़ोटो को कर लेते हैं ये यहाँ से डन। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करते ही इस वाले ऑप्शन में जाना है। आपको फ़ोटो के टेक्सचर को बढ़ा लेना है, मैं दस रख लेता हूँ और क्लियरिटी को भी दस रख लेना है। उसके बाद नीचे आपको इस वाले ऑप्शन में जाना है और शार्पनेशन को जो है आपको बढ़ा लेना है और नॉइज़ रेड्यूशन को भी आपको कुछ इतना बढ़ा लेना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करते ही आपको कलर नॉइज़ रेड्यूशन को भी बढ़ा लेना है। मैं इतना कर लेता हूँ। इतना करने के बाद गाइस हमारी फ़ोटो बनके तैयार हो चुकी है। इसको सेव करने के लिए यहाँ शेयर वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ से सेव टू डिवाइस करके आपको गैलरी में सेव कर लेना है।